हेलो फ्रेंड्स, मैं Manju shrivastava अपने चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज आपको मैं एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनिक fertilizer बताने वाली हूँ और जो आपके kitchen waste से निकलता है और ये सभी प्लांट्स पे यूज़ किया जा सकता है, फल वालों पे, फूल वालों पे और सब्जी वालों पे। और इसके इस्तेमाल से आपके प्लांट्स में फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है, जिसके कारण फ्रूटिंग भी अच्छी होती है और जो प्लांट्स में बड ड्रॉप की समस्या होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। और इसको देखने के लिए आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा मेरे साथ, आपके बहुत काम आने वाला है। तो फ्रेंड्स, जी हाँ, मैं आपको प्याज के छिलकों का fertilizer बताने वाली हूँ। ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और प्याज के छिलके बहुत काम के होते हैं, जिनको हम अक्सर फेंक ही देते हैं और सबके घरों में लगभग रोज़ ही यूज़ होता है। इसमें पोटेशियम और phosphorus की मात्रा काफ़ी होती है और इसमें और इसमें बहुत सारे micro nutrients होते हैं जो प्लांट की overall growth के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ इसमें चार प्याज लिए हुए हैं। प्याज आप कोई भी साइज़ के ले सकते हैं और इनके अब हम छिलके उतार लेंगे। छिलके उतार के मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये छिलके उतार लिए हैं और ये छिलके लगभग एक मुट्ठी के लगभग होना चाहिए एक लीटर पानी के लिए। अगर आपके पास ज़्यादा छिलके हैं तो उनको मुट्ठी के हिसाब से ही नाप के आप उतने ही लीटर पानी आप उसमें बढ़ा सकते हैं। और इसको सिंपल पानी में हम एक लीटर पानी में भिगो दे रहे हैं और इसको हम तीन चार दिन के लिए इनको भीगने देंगे। और चार दिन के लिए भीगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक या दो दिन से काम <laughs> चलेगा नहीं, क्योंकि जब वो अच्छे से भीग जाएगा, फर्मेंट हो जाएगा, तभी उसमें उसके सारे तत्व निकल कर आएंगे। तो इसको हम पानी को भरकर इसमें और इसको हम किसी भी जगह पे रख सकते हैं, छायादार जगह पे भी रख सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। खुला भी रख सकते हैं, छाँव भी, भी रख सकते हैं। आपको इसकी उपयोगिता के बारे में और ज़्यादा जानकारी देती हूँ। फ्रेंड्स, ये जो प्याज के छिलके हैं, कभी आपने सोचा है इनको काटते वक्त हमारी आंखों में से आंसू क्यों आते हैं? इसमें इसको काटते वक्त हमारी आंखों में से आंसू इसमें उपस्थित sulphur के कारण आते हैं, जो कि प्लांट्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। इससे प्लांट्स में photosynthesis बहुत अच्छा होता है और ये प्लांट की ग्रोथ को प्रमोट करता है। इसके साथ ही इसमें एक और तत्व होता है जिसको anthocyanin बोलते हैं और ये प्लांट्स के लिए pollinators को अट्रैक्ट करता है। जब pollinators आते हैं आपके प्लांट्स में पॉलिनेशन बहुत अच्छा होता है, तो उससे फ्रूट्स बहुत अच्छे बनते हैं। फ्रूट्स बहुत अच्छे के कारण आपकी पैदावार बहुत अच्छी होती है और इसी तरह से ये आप में कुछ कीड़े भी को भी ये नष्ट करता है। फ्रेंड्स, जब तक वो हमारा fertilizer तैयार होता है तब तक आपको प्याज के गुणों के बारे में और ज़्यादा जानकारी देती हूँ। मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें पोटेशियम और phosphorus होता है, छोटे छोटे micro nutrients कई सारे होते हैं इसमें, और इसमें calcium और मैंगनीज की भी कुछ मात्रा होती है जो प्लांट्स के लिए बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट्स हैं। और इसमें sulphur होता है जो प्लांट्स को photosynthesis इससे बहुत अच्छा होता है और प्लांट्स की ऑलराउंड ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसके साथ ही इसमें एक anthocyanin नाम का तत्व भी होता है जिससे कि ये pollinators को अटैक करता है और आपके प्लांट्स में pollinators आते हैं तो उसमें फ्रूट्स भी बहुत अच्छे बनते हैं। ठीक है, और ये फूलों के कलर बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है, मतलब डार्क कलर कर देता है। और जब आपके उस पर फूल बहुत ज़्यादा आते हैं, फूलों की quantity बहुत अच्छी होती है, तो उसमें pollinators भी बहुत ज़्यादा आते हैं। pollinators ज़्यादा आते हैं तो फ्रूटिंग भी उतनी ही अच्छी होती है। ये टोटली ऑर्गेनिक है और आप इसको सभी तरह के उस पर इस्तेमाल कर सकते हैं, फल वाले प्लांट्स पे, फूल वाले प्लांट्स पे और सब्जियों वाले प्लांट्स पे। फूल वाले प्लांट्स पे इसको डालने से इसके कलर्स बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं और फॉलियर स्प्रे करने से उसमें pollinators बहुत अट्रैक्ट होते हैं। जब pollinators होते हैं तो उसमें फ्रूटिंग बहुत अच्छी होती है। ठीक है, और फॉलियर स्प्रे करने से ही जब इसमें जो गंध होती है वो कीड़ों को अच्छी नहीं लगती, तो वो भी इस पर ज़्यादा अटैक करते नहीं है, तो आपके प्लांट्स इससे बचे रहते हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, स्किप करके मत देखिएगा, इसमें आपका ही बहुत फ़ायदा होने वाला है। इसको मैं आपको तीन तरह से इस्तेमाल करके दिखाऊंगी। सॉइल में कैसे इस्तेमाल करते हैं, और नंबर टू इसका फॉलियर स्प्रे कैसे करते हैं, और नंबर थ्री इसको तीसरी तरह से कैसे इस्तेमाल किया जाता है। तो आइए देखते हैं अब हमारा जो fertilizer हमने भिगो के रखा था उसके क्या हालचाल है, उसकी क्या रंगत हुई है। तो फ्रेंड्स देखिए ये बनके तैयार हो गया और कितना अच्छा इसमें कलर आया हुआ है। इसको बस हमें यूज़ करने के लिए इसको हम छान लें या वैसे ही निथार के भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको देखिए मैंने निथार के इसको कप में लिया है। कलर देखिए इसका कितना अच्छा आया है। और इसको इसमें हमें कुछ भी नहीं मिलाना है, इसको हम डायरेक्ट वैसे ही यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा मन में डाउट है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, पहली बार यूज़ करने के वालों के लिए बता रही हूँ मैं, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं। जितना ये है उतना ही इक्वल quantity का। सपोज़ ये एक कप है तो आप उसमें एक कप ही सादा पानी मिला के यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको इसको तीनों प्लांट्स पे इस्तेमाल करके दिखाती हूँ, फल फूल और सब्जियों पे, कि देखिए इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट है ही नहीं। तो सबसे पहले देखिए गुलाबों पे यूज़ कर रही हूँ मैं इसको, और इसकी quantity आपको सिर्फ उतनी ही डालनी है कि गमले में से बाहर बह के ना निकले, क्योंकि ऐसे ये वेस्ट हो जाएगा।
ये देखिए, ये चाइना ऑरेंज है, फ्रूट्स वाला है और इसमें भी मैं डाल रही हूँ। कोई मतलब इसमें आपको कुछ करना ही नहीं है मेहनत। और तीसरे ये जो है ये हर्ब्स हैं जिसमें मैं आपको डाल के दिखा रही हूँ। ये नीचे नेक्स्ट ये पुदीना है, मिंट, इसमें भी डाल रही हूँ और ये पूरी तरह से सेफ है, ठीक है। और अब आपको मैं दूसरी तरीके से इस्तेमाल करना बताती हूँ कि फॉलियर स्प्रे इसका कैसा किया जाता है। ये जो फॉलियर स्प्रे करने के लिए सेम quantity में हमने छान लिया इसको। सपोज़ एक कप ये है तो हम उसमें चा, चार या पाँच कप पानी मिला लेंगे, ठीक है। तो पाँच कप पानी मिलाने से ये करीब छः कप हो जाएगा। तो और इसको हम यूज़ कर सकते हैं दस दिन से पंद्रह दिन के बीच में, आ, कभी भी एक बार, मतलब दस दिन या बारह दिन के बीच में एक बार यूज़ कर सकते हैं, मिट्टी में भी और फॉलियर स्प्रे में भी। तो इसको छानना ज़रूरी इसलिए क्योंकि अगर कोई कण रह गया तो आपकी स्प्रे बॉटल में फंस जाएगा और आपकी स्प्रे बॉटल जो है ब्लॉक हो जाएगी। तो स्प्रे बॉटल में हम इसे भर ले रहे हैं और स्प्रे भी हम इसे सभी तरह के प्लांट्स पे कर सकते हैं, फल वालों पे भी, फूल वालों पे। फूल वालों पे तो बहुत ज़्यादा करना है क्योंकि उससे pollinators अट्रैक्ट होंगे और pollinators अट्रैक्ट होंगे, साथ में कीड़ों से भी बचाव हो जाता है, ठीक है ना। तो सब्जियां वगैरह पे भी सब पे करना है, कुछ छूटने ना पाए। तो जब pollinators ज़्यादा आते हैं तो आपके फ्रूट्स भी ज़्यादा बनते हैं और आपकी फसल बहुत अच्छी हो जाती है, ठीक है ना। और सभी प्लांट्स पे करते रहने से कीड़ों से भी बचाव हो ही जाता है। अब सवाल उठता है कि इसको हम कितना यूज़ कर सकते हैं और इसे हमें कब कब यूज़ करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसको यूज़ करना, आप इसको मिट्टी में डालने के लिए या फॉलियर स्प्रे के रूप में आप इसे दस दिन या पंद्रह दिन के गैप में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और पूरे साल में आप जब चाहें तब कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है पर्टिकुलर सीज़न का। और इसको स्टोर करने के लिए जो हमारा बना हुआ fertilizer है इसको आप छान के और बॉटल में भर के दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। किसी कूल एंड ड्राई प्लेस पे रख दीजिए, आपका fertilizer बना हुआ वहाँ रखा रहेगा और आपको जब भी इस्तेमाल करना है आप कर सकते हैं, ठीक है ना। है ना बड़ा हैंडी fertilizer. और इसके साथ ही अब मैं आपको बताती हूँ इसको तीसरे तरीके से हम कैसे यूज़ कर सकते हैं प्याज के छिलकों को। तो आइए देखते हैं। तो ये जो प्याज के छिलके हैं इनको हम मल्च की तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्मी के दिनों में अक्सर हमें मल्च करने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि ज़्यादा गर्मी से प्लांट्स की मिट्टी सूख जाती है, तो इसलिए हम छिलके ऊपर से डाल देते हैं तो और पानी डालते रहते हैं तो इनकी जो नमी है उसके अंदर ही बनी रहती है और पानी डलने से प्याज से जो fertilizer बनता है वो भी प्लांट्स को मिलता रहता है। तो एक मल्चिंग और ये fertilizer दोनों तरह का काम करते हैं। तो I hope मेरे जो वीडियो है इससे आप भी फ़ायदा उठा सकेंगे और मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो में इसी तरह की जानकारी लेके।